मध्य प्रदेश पावर जनरेटिंग कंपणी की सबसे बड़ी ताप विध्योत इकाई संत सिंगाजी ताप विध्योत परियोजना दोंगरलिया बीड में प्रदेश के उर्जा मंत्री प्रद्यूमनि सिंग तोबमर ने अचानक शुकरवार की राद पहुँच कर और चक निरिक्षन किया वही मजदूरों के साथ बैठ कर उनकी समस्याओं को भी जाना मंत्री प्रद्यूमनि सिंग ने शुबह ताप परियोजना के आवासी परिशर में रहने वाले लोगों से भी समस्याओं के बारे में पूछा और अधिकारियों को ततकाल दिशा निर्देश दे कर समस्याएं हल करने की बात कही वहीं सुबह ताप परियोजना में एक बार फिर निरिक्षन करने पहुंचे जहां कोल हैंडलिंग प्लांट के साथ ही अन्नी जगहों का भी निरिक्षन किया और कमी पाये जाने पर अधिकारियों को सक्त दिशा निर्देश दिये हैं पत्रकारवारता में मंत्री प्रद्यूमर सिंग्धो्मर ने कुछ सवालों का जवाब दिआ वहीं कुछ अंसुल जय सवाल पुशने पर पत्रकारों को जवाब देने में परिशानी भी महसूस की मीजे जव हमारे हैं कोई करमचारी काम करता है तो उसके अनकुल बातावन यह कानून में प्राबदा है तो मैंने पूछा कि यह जहां पर हमारा ओपरेटर बैठता है वहां का गर्मी है एसी लगाया तो लगा है एसी चालू नहीं है उसने कहा है तीन जन से नहीं फिर उसका जब पूरा मेरे जयनकारी लिया तो काफी सब्सक्राइब नहीं था जूट बोल रहा है करमचारी उकन कुल बातावन ना बने जूट बोलना को प्राद है कम्ये छेपाना आए प्रमिन प्रदेश को कि इसको इकलाब बैधानिक कारवाई करिए गुब्य बंती है मंतरी रूप से शीवराज शरकार में माननी के नेतुतों में काम करने के लिए मोखा अश्र चर्चा की जाते हैं कब लाजन जी के पास समय की उपलबता ने थी समय नहीं थी को काम करने वाले लोगों छृप के लिए जो काम कर रहे हैं उसको पुरुष्टां करने का समय उनके पास नहीं थी उनकी रुची सिर्फ बहल बहु ने बैठा करें चैंड़ चैंद्र ठेकेदारों के साथ के लिए समय होता था आम जिन के लिए समय नहीं होता था यह अंता है अभी मंत्री जी और चबने विक्षण वाइस के मात देखा तर्मल पाउर प्लांट है इसको और भी जिल्लो दाए